स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे prerana TV channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर अभी तक आपने हमारे prerana TV channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दीदी जल्द ही सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप सभी को Nrlm से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो इसके लिए प्लीज़ प्लीज़ आप सभी हमारे prerana TV channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही Nrlm में जुड़ी हैं तो आप सभी से निवेदन है कि आप लोग पंच सूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंच सूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि दीदी सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है। स्वयं सहायता, जी हाँ दीदी, स्वयं सहायता समूह को राशन डीलर बनाने का विरोध हंगामा चल रहा है। मूंढापांडे ब्लॉक की ग्राम पंचायत नियमतपुर इकरोटिया में स्वयं सहायता समूह को राशन डीलर बनाए जाने के विरोध में हंगामा हो गया है। मुरादाबाद मूंढापांडे ब्लॉक की ग्राम पंचायत नियमतपुर इकरोटिया में स्वयं सहायता समूह को राशन डीलर बनाए जाने का विरोध हो गया हंगामा। ग्रामीणों का कहना था कि वोटिंग कराकर राशन की दुकान दी जानी चाहिए। हंगामा बढ़ने और ग्रामीणों के न मानने पर अधिकारी बिना चुनाव कराए ही लौट गए। ग्राम पंचायत नियामतपुर इकरोटिया के पूर्व राशन डीलर जफर खां की बीमारी के चलते मौत हो गई थी। डीएम शैलेश कुमार सिंह ने यह चुनाव कराकर नया राशन डीलर नियुक्त करने का आदेश दिया है। बुधवार को मूंढापांडे ब्लॉक से अधिकारियों की टीम पुलिस फोर्स के साथ गांव पहुंची। अधिकारियों ने शासनादेश पढ़कर सुनाया, कहा कि गांव में चल रहे स्वयं सहायता समूह को ही, ध्यान दे दीदी, स्वयं सहायता समूह को ही राशन डीलर बनाया जाएगा। इस पर प्राथमिक विद्यालय में मौजूद ग्रामीणों ने विरोध करना शुरू कर दिया।
ग्रामीणों ने कहा कि समूह की जगह किसी व्यक्ति का चयन किया जाए, वोटिंग कराकर डीलर नियुक्ति होनी चाहिए। इस पर अधिकारियों ने ग्रामीणों को समझाया, लेकिन वह नहीं माने। हंगामा बढ़ता देख अधिकारी बिना चुनाव कराए ही लौट गए। ग्राम प्रधान अशोक कुमार ने बताया कि लोग नहीं चाहते कि स्वयं सहायता समूह राशन डीलर बने। जी हाँ, प्रधान जी ने बताया कि लोग नहीं चाहते कि स्वयं सहायता समूह राशन डीलर बने, लेकिन दीदी यह कोई बात नहीं है, क्योंकि जो स्वयं सहायता समूह की दीदियाँ राशन डीलर बनने वाली हैं वह भी तो गांव की एक मेंबर हैं। जिलाधिकारी से मुलाकात करके बात रखी जाएगी। सभी को राशन डीलर के चुनाव में खड़ा होने का मौका मिलेगा। ग्रामीण जिसे चाहे उसे चुने। डीएम का जो भी आदेश होगा उसका पालन किया जाएगा। ग्राम प्रधान अशोक कुमार ने बताया कि लोग नहीं चाहते कि स्वयं सहायता समूह राशन डीलर बने। तो दीदी ये कहीं ना कहीं बिल्कुल प्रधान जी ने गलत बात कही है, क्योंकि स्वयं सहायता समूह की जो दीदियां हैं वो भी गांव की महिला हैं और गांव के लोग क्यों नहीं चाहेंगे। तो कहीं ना कहीं प्रधान जी ने गलत बयां किया है, गलत बातें कही हैं। स्वयं सहायता समूह को वरीयता मिलनी थी और मिलनी चाहिए। इस सभी इन सभी बातों से आप दीदी क्या सोचती हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं, मैसेज ज़रूर करें कि क्या सही है, क्योंकि स्वयं सहायता समूह की दीदियाँ कितने सालों से प्रयास किया जा रहा है रोज़गार पाने के लिए। दीदियाँ हमारे पाँच सूत्र का पालन भी कर रही हैं योजनाओं का लाभ लेने के लिए, फिर भी अगर उनको वरीयता ना मिले तो इनके साथ अन्याय होगा। तो आप सभी से निवेदन है कि आप लोग भी अगर आपके गांव में कोटे की चयन हो रही है, स्वयं सहायता समूह की दीदियों को राशन डीलर बनाया जा रहा है, तो आप लोग पूरा पूरा सपोर्ट उन दीदी का करिए, क्योंकि स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को आगे ले जाना आपका और हमारा काम दोनों ही है। क्योंकि इतने दिन से सभी लोग अपने मन से ही रख रहे थे, लेकिन अब जो shg की महिलाएं हैं वो खड़ी हो रही हैं, उनका सपोर्ट आप सभी दीदियों को करना है। आप सभी से निवेदन है कि प्लीज़ प्लीज़ आप लोग अपने गांव में कोई भी मेंबर, कोई भी सदस्य अगर किसी पद के लिए खड़ी हो रही है तो आप लोग पूरा पूरा सपोर्ट करें, चाहे वो किसी भी क्षेत्र में लड़ाई लेने के लिए खड़ी हों। तो आप लोग से निवेदन है कि आप लोग एकजुट हो जाइए, आपस में लड़ना बंद कर दीजिए। जी हाँ, क्योंकि काफ़ी समस्याएं यही आ रही हैं कि दीदी आपस में ही विवाद उत्पन्न कर ले रही हैं।
अगर दीदी आप लोग आपस में ही विवाद करेंगी तो ना तो किसी योजनाओं का लाभ मिलेगा, ना तो आपको समूह सक्रिय माना जाएगा और ना आपको कहीं वरीयता मिलेगी। इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप लोग आपस में ही मेल जोल रखें, क्योंकि आप लोग जब तक मेल जोल नहीं रखेंगे ना तो आपका समूह बनेगा, ना तो ग्राम संगठन बढ़ेगा, ना तो क्लस्टर बढ़ेगा। तो आप सभी से प्लीज़ निवेदन है कि अगर आपके घर में कोई समस्या है तो वो आप लोग अपने तक रखिए, समूह में ना लाएँ। इसीलिए मैं बार बार कहती हूँ कि जब समूह बनाया जाए तो इस बात का विशेष ध्यान दिया जाए कि जो हम समूह में मेंबर बना रहे हैं, बारह दीदियों का, पंद्रह दीदियों का, ना तो उसमें कोई सदस्य सास बहू हो, न देवरान जेठान हो, न ननद भौजाई हो, ये सब रिश्तों का बहुत बुरा असर पड़ता है हमारे shg में। तो आप सभी दीदियों से निवेदन है कि समूह बनाते वक्त इस चीज़ों का ज़रूर ध्यान दें। आईसीआर की टीम अगर हमारी वीडियो को देख रही है, हमारी बातों को सुन रही हैं, तो प्लीज़ आप दीदियों से निवेदन है कि आप लोग जहाँ भी समूह गठन करने जाएँ या समूह गठन करें तो आप लोग एक घर से दो महिला को बिल्कुल ना जोड़ें, क्योंकि आगे चल के ये बड़ा
बहुत बड़ा विवाद उत्पन्न हो जाता है, क्योंकि जो घर की समस्याएँ रहती हैं वो समूह में चली आती हैं और उस वजह से समूह टूटने का ज़्यादा संभावना रहता है। तो आप लोग प्लीज़ इस बात का ज़रूर ध्यान दें कि समूह बनाते वक्त एक घर से दो महिला बिल्कुल ना हो। अगर आपके समूह में है तो अभी से अगर ज़्यादा रकम पैसे जो नहीं आए हैं, आरएफ नहीं आया है, सीआईएफ नहीं आया है, तो आज से ही बदलाव कर दीजिए। जी हाँ दीदी, अगर आज से ही बदलाव कर देंगी तो आपका भविष्य सुरक्षित रहेगा और आपका समूह लंबे समय तक चलेगा, क्योंकि आगे आने वाले विवाद से आप लोग बच सकती हैं। तो चलिए दीदी, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपके समूह में किसी प्रकार की दिक्कत हो रही है तो हमें कॉल कर सकती हैं, मैसेज कर सकती हैं। हमारा मोबाइल नंबर लिख लीजिए, six three eight seven eight seven seven six six two हमारा मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर दीदी दोनों ही है। आप कॉल करिए और हम ज़रूर उठाएंगे, आपसे बात ज़रूर करेंगे। कभी-कभी हमारा कॉल जो है बिजी बताता है, क्योंकि मैं अन्य दीदियों से बात करती रहती हूँ, तो हो सकता है दूसरा कॉल आपका हो और आपका फ़ोन उठ जाए और आपसे मैं बात कर लूँ। तो चलिए आज की वीडियो बस इतना ही। धन्यवाद। जय आजीविका।